तो फ्रेंड्स VPC Endpoint क्या होता है? Let me start the lecture. Friends ये जो अपना सब नेटवर्क रहता है ना, ठीक है, पब्लिक सब नेटवर्क और प्राइवेट सब नेटवर्क, इसमें का जो प्राइवेट सब नेटवर्क रहता है, तो ये प्राइवेट सब नेटवर्क इंटरनेट से कभी कनेक्ट नहीं रहता। फॉर एग्जाम्पल मुझे इसको इंटरनेट से कनेक्ट करना है तो हम क्या करते हैं, पब्लिक सबनेट सबनेट में हम क्या करते हैं, नेट गेटवे रखते हैं और प्राइवेट सबनेट उस नेट गेटवे के थ्रू इंटरनेट को एक्सेस कर सकता है। ये सभी को पता है फ्रेंड्स। हम क्या करते हैं कि प्राइवेट सब नेटवर्क में, है ना, हमको कनेक्ट करना इंटरनेट के साथ, तो पब्लिक सबनेट में नेट गेटवे रहता है और उस नेट गेटवे के थ्रू हम इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं हमेशा। अब सिचुएशन फ्रेंड ऐसी है कि मेरे पास नेट गेटवे नहीं है, है ना, और दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज है कि नेट गेटवे महँगा आता है, वो उसकी कीमत कम नहीं रहती है, बहुत महँगा रहता है वो। तो मेरी कंडीशन क्या है कि मुझे प्राइवेट सबनेट में जो मेरा EC2 इंस्टेंट है फ्रेंड्स, प्राइवेट सबनेट में जो मेरा EC2 इंस्टेंट है, मुझे उसको इस एक ऐसे जगह से कनेक्ट करना है कि जहाँ से मैं मेरा रिसोर्सेस एक्सेस कर सकूँ। फॉर एग्जांपल प्राइवेट सब नेटवर्क मुझे ऐसे एक मेमोरी को अटैच करना है और वो मेमोरी बाहरी दुनिया से कनेक्ट रहेंगी फ्रेंड्स, तो इसको बोला जाता है, ठीक है, ये जो कनेक्शन करवा के देता है इसको बोला जाता है VPC end point. Private सब नेटवर्क हमेशा हमको एक्सेसिबल नहीं है, बट मुझे प्राइवेट सब नेटवर्क के रिसोर्सेस पब्लिकली शेयर करने हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरा प्राइवेट सब नेटवर्क है, उसके अंदर मैंने एक मेमोरी का एलिमेंट बनाया, मुझे क्या करना है, उसको पब्लिकली शेयर करना है, तो ये पॉसिबल नहीं है। बट VPC Endpoint का इस्तेमाल करके, VPC Endpoint का यूज करके ये पॉसिबल हो सकता है, ठीक है ना। मेरी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि मुझे मेरा मेमोरी, देखो फ्रेंड मैं क्या बोल रहा हूँ प्रॉपरली सुनो आप, जो मेरा मेमोरी एलिमेंट है वो मुझे privately share means publicly share करना है। कैसे शेयर करना है? पब्लिकली शेयर करना है। तो मेरे पास दो ऑप्शन है। First option is I can go for what, NAT gateway. NAT gateway का मैं सहारा लूँ और मैं पब्लिकली उसको एक्सेस कर सकता हूँ, ठीक है ना। बट नेट गेटवे तो बहुत ज्यादा महँगा आता है, सभी को फ्रेंड्स पता है नेट गेटवे की कॉस्ट बहुत ज्यादा रहती है। तो मेरे पास ऐसा कोई दूसरा तरीका है क्या, so that I can share my device, I can share my resources. तो there is a way, the way is you should go for the VPC end point. तो VPC Endpoint जो आपको दिख रहा है यहाँ पे, ऐसा सील्ड जैसा इसका आइकॉन दिख रहा, तो इस एंड पॉइंट को क्या करेंगे हम, प्राइवेट के साथ कनेक्ट करेंगे और ये VPC Endpoint हम एक बकेट के साथ कनेक्ट करेंगे। फ्रेंड्स किसके साथ कनेक्ट करेंगे? बकेट के साथ। अब ये बकेट क्या होती है? तो बकेट यानी मेमोरी होती है फ्रेंड। S3 bucket लिखा है यहाँ पे, देखो आप। मैं प्राइवेट इंस्टेंट को डायरेक्ट पब्लिकली एक्सेस नहीं कर पाता हूँ। क्यों नहीं कर पाता हूँ? क्योंकि इसके पास पब्लिक आईपी एड्रेस नहीं है, इसके पास प्राइवेट आईपी एड्रेस है। बट मुझे प्राइवेट जो मेरा EC2 instant है, ये जो मेरा सर्वर है, इसके रिसोर्सेस, इसकी मेमोरी मुझे शेयर करना है। कैसे शेयर करना है? पब्लिकली शेयर करना है। तो मेरे पास एक उसके लिए सॉल्यूशन है, उसके लिए मेरे पास एक अल्टरनेटिव है। उस अल्टरनेटिव का नाम है VPC Endpoint. मैं क्या करूंगा, एक VPC Endpoint क्रिएट करूंगा और इस VPC Endpoint के थ्रू बकेट के साथ इसको कनेक्ट करूंगा और मेरे रिसोर्सेस मैं शेयर कर सकता हूं फिर पब्लिकली। तो बहुत ही आसान लैब है फ्रेंड, है स्टेप्स बिल्कुल सिंपल से आपको सिर्फ फॉलो करना है। तो आज के लैब के लिए हम जो मशीन सिलेक्ट करने वाले हैं वो मशीन है अमेज़न लिनक्स, ठीक है ना। तो अमेज़न लिनक्स का हम यूज करेंगे। मैं आपको सिनेरियो बता देता। तो सबसे पहले हम वीपीसी क्रिएट करेंगे friend. First step is creation of VPC, मैं आपको बता देता हूं। सेकंड स्टेप हम क्या करेंगे, पब्लिक सबनेट बनाएंगे, फिर प्राइवेट सबनेट बनाएंगे, फिर क्या बनाएंगे हम, पब्लिक सबनेट के लिए एक राउटिंग टेबल बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक आईजीडब्ल्यू इंटरनेट गेटवे बनाएंगे, वैसे ही प्राइवेट के लिए एक इंटरनेट गेटवे बनाएंगे। उसके बाद एक आ, हम क्या बोलते हैं उसको, एक इंस्टेंट लॉन्च करेंगे, EC2 instant को लॉन्च करेंगे, प्राइवेट में दूसरा EC2 instant launch करेंगे, पब्लिक में करेंगे एक और एक प्राइवेट में करेंगे। ये पूरा होने के बाद हम क्या करेंगे, VPC Endpoint की सर्विस लेंगे, ये सिलेक्ट करेंगे, ये सर्विस हमको यूज करनी है, ठीक है। और फिर हम एक इसको बकेट के साथ अटैच कर देंगे। तो क्या हो जाएगा, आपका प्राइवेट जो सबनेट है वो सबनेट आप इस बकेट के साथ अटैच कर सकते हो। बट ये सभी चीजें करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, पब्लिक के थ्रू जाना पड़ेगा, ठीक है। ये सभी सेटिंग्स फ्रेंड्स, ये सभी सेटिंग्स मुझे करना है तो मुझे कैसे जाना पड़ेगा, पब्लिक के थ्रू जाना पड़ेगा, है ना। पब्लिक सबनेट से होकर मैं प्राइवेट में जाऊंगा, प्राइवेट में कुछ सेटिंग करूंगा और उसके बाद मैं इस बकेट में जाऊंगा और बकेट में जो मैंने रखा है उसको मैं पब्लिकली शेयर करूंगा फ्रेंड्स। तो ऐसा हम लैब करेंगे। तो क्या करेंगे हम, पब्लिक के थ्रू प्राइवेट में जाएंगे, प्राइवेट के थ्रू इस बकेट में जाएंगे। बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग लैब है फ्रेंड।
आई होप आपको मैंने जो बताया वो क्लियर हुआ होगा फ्रेंड्स। तो ऐसा पूरा सिनारियो है। तो हम आज के डेट में पुट्टी सॉफ्टवेयर को यूज नहीं करेंगे, हम पुट्टी जेन को यूज करेंगे। किसके यूज करेंगे? पुट्टी जेन। पुट्टी जेन को क्यों यूज करेंगे? To to create the private key. हमको प्राइवेट की बनानी है ना डॉट पीपी के फॉर्मेट का, तो हम सिर्फ पुट्टी जेन का यूज करेंगे, पुट्टी सॉफ्टवेयर को हम यूज नहीं करेंगे फ्रेंड्स। दूसरी चीज, हम यूज करेंगे मोबैक्स स्ट्रीम नाम का सॉफ्टवेयर। ये सॉफ्टवेयर पुट्टी जैसा ही होता है। मैंने इसकी लिंक आपको ग्रुप पे सेंड की है, या तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक ले सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगी लिंक, ठीक है। तो आपको वहां से डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है, बहुत ही आसान है, ठीक है। तो फिलहाल मैंने इसका इंस्टॉलेशन कर दिया है, ठीक है। तो मैं अभी आपको बता देता है सॉफ्टवेयर कैसे आता है। ये देखो यहाँ पे दिख रहा है आपको मोबैक्स स्ट्रीम, ठीक है। ये विजिबल है सभी को? My screen is visible to all, yes or no?
Yes sir.
Okay, तो ये जो सॉफ्टवेयर है, इस सॉफ्टवेयर को बोला जाता है PuTTYgen software, means MobaXterm software. ये पुट्टी जैसा ही होता है फ्रेंड्स, ये पुट्टी जैसा ही होता है। तो मुझे सिर्फ दो सॉफ्टवेयर का यूज करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं यूज करूंगा पुट्टीजेन। पुट्टीजेन का यूज करना है to generate the private key, simple. दूसरा सॉफ्टवेयर यूज करना है, उसका नाम है मोबैक्स स्ट्रीम। ये पुट्टी सॉफ्टवेयर की जगह लेने वाला है आज के लेक्चर के बाद। जो पुट्टी सॉफ्टवेयर हमने यूज किया है उसकी जगह ये लेने वाला है, क्योंकि पुट्टी सॉफ्टवेयर में ज्यादा फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। इसमें आप देख सकते हो कितनी फैसिलिटी अवेलेबल है। S S H protocol, telnet protocol, ये सारे प्रोटोकॉल को ये सपोर्ट करता है फ्रेंड, जो पुट्टी सॉफ्टवेयर नहीं करता इतने सारे को, ठीक है। तो इसके लिए हम यूज करने वाले हैं ये वाला सॉफ्टवेयर, इसका नाम है मोबैक्स स्ट्रीम। ये आप फ्रीली डाउनलोड कर सकते हो फ्रेंड्स। तो हम रुख करते हैं हमारे लैब की तरफ। अभी फिलहाल तो मुझे इस सॉफ्टवेयर का काम नहीं है, जब मेरी पूरी सेटिंग कंप्लीट हो जाएंगी तब मैं इस सॉफ्टवेयर का आपको इस्तेमाल करके बताऊंगा। तो हम लैब की तरफ रुख करते हैं और सबसे पहले एक वीपीसी क्रिएट करते हैं, public subnet, private subnet, router, routing table, उसके बाद IGW internet gateway, EC2 instance, VPC gateway, इतनी चीजें हमको करना है आज के लैब में। तो शुरुआत करते हैं लैब से। तो ये रहा मेरा AWS का अकाउंट अभी, ठीक है। AWS का अकाउंट जो है उसमें आपको एक रीजन सिलेक्ट करना है। तो मैंने एक रीजन सिलेक्ट किया, यूएस ईस्ट नॉर्थ वर्जीनिया, ये रीजन मैंने अभी सिलेक्ट कर लिया है फ्रेंड फिलहाल। तो मुझे जाना है सर्विसेज में।
सर्विसेज में मुझे जाना है, वीपीसी ढूंढना है। तो यहाँ पे रिसेंटली विजिटेड पे आपको वीपीसी दिख रहा, यहाँ पे आपने क्लिक किया तो चलेगा, क्योंकि हम बार बार वीपीसी के को क्लिक कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे रिसेंटली विजिटेड पे आ गया है इसका नाम, ठीक है। तो हम यहाँ से भी जा सकते या तो हम यहाँ से भी जा सकते, है ना। कहाँ से? ये जो वे है नेटवर्किंग एंड कंटेंट डिलीवरी, यहाँ पे भी वीपीसी है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा फिलहाल। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, जैसे मैंने क्लिक किया तो मेरा एक नाम, मैं एक वीपीसी बनाऊंगा। तो यूआर वीपीसी पे जाना है आपको, step number one, your VPC पे आपको जाना है, that is step number one. तो मैं गया यूआर वीपीसी पे, यहाँ पे क्रिएट वीपीसी करना है मुझे, ठीक है। स्टेप सिंपल है और सेम रिपीटेशन है स्टेप में, कहीं नई स्टेप्स नहीं है। तो इसको नाम दूंगा मैं माई वीपीसी, मेरा वीपीसी, माई वीपीसी, पीपीसी। आप आपका खुद का भी नाम दे सकते हो, कुछ भी दे सकते हो, ठीक है। उसके बाद मुझे आईपी एड्रेस देना है, तो हम हमारा स्टैंडर्ड आईपी एड्रेस यूज करेंगे, ten dot zero dot zero dot zero dot zero slash sixteen, है ना। ये आईपी एड्रेस मैंने यूज किया है अभी, राइट। इसको नेटवर्क एड्रेस भी बोलते हैं, है ना। उसके बाद बाकी चीजों को आपको कुछ भी चेंज नहीं करना है सेटिंग में, सिर्फ आपको क्रिएट वीपीसी पे क्लिक करना है। तो आपने क्रिएट कर देना है वीपीसी, आपका वीपीसी क्रिएट हो चुका है। नेक्स्ट स्टेप क्या है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट स्टेप है सबनेट। तो सबनेट बनाना है हमको, कौन सा बनाना है, पब्लिक सबनेट बनाना है। तो सबनेट के फील्ड पे जाऊंगा मैं, यहाँ पे क्रिएट सबनेट पे जाऊंगा मैं, और यहाँ पे मैं सबसे पहले ये सबनेट कहाँ पे लोकेटेड है, तो ये माई वीपीसी पे लोकेटेड है, ये मुझे बताना पड़ेगा। तो मैंने माई वीपीसी पे क्लिक करना है सिंपली। बाद में मुझे क्या करना है, मुझे मेरे सबनेट का नाम देना है। तो मेरा कौन सा सबनेट है, ये public, P U B L I C, ये पब्लिक सबनेट है। तो मैंने नाम दिया है पब्लिक सबनेट। फ्रेंड बहुत ही आसान है, इसका नाम है पब्लिक सब नेटवर्क, तो इसको मैंने नाम दे दिया है ना। जो नाम आपको आप इजीली ध्यान में रख सकते हो और आपको समझने में आसानी जाएंगी, ऐसे ही नाम रखो, ठीक है। उसके बाद इसका अवेलेबिलिटी जोन, ठीक है, ये इतने सारे अवेलेबिलिटी जोन है। वर्जीनिया एक रीजन है फ्रेंड, उस रीजन के अंदर बहुत सारे अवेलेबिलिटी जोन्स है, डेटा सेंटर्स है, ठीक है। तो मैं कोई भी लूंगा इसमें से, मैंने वन ए सिलेक्ट करना है, तो आप कोई भी कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे फिलहाल वन ए सिलेक्ट किया है। इसके बाद मेरे सब नेटवर्क को मुझे आईपी एड्रेस देना पड़ेगा, तो आईपी एड्रेस मैं दूंगा ten dot zero dot zero dot zero slash twenty four. हमेशा जैसे हम ट्वेंटी फोर देते हैं तो ट्वेंटी फोर ही देना है।
ठीक है। अब मैं इसको स्क्रॉल डाउन करता हूँ, देखो बाकी आपको कहीं कुछ भी नहीं करना है, जितना मैंने किया उतना ही करना है। क्रिएट सबनेट करना है सिंपली, तो ये सबनेट क्रिएट हो गया, ठीक है। इसके बाद मुझे प्राइवेट सबनेट क्रिएट करना है, तो मैं फिर से जाऊंगा क्रिएट सबनेट पे। कहाँ पे जाऊंगा मैं? क्रिएट सबनेट पे। तो मैंने क्लिक किया क्रिएट सबनेट पे। अब एक सबनेट कहाँ पे लोकेटेड है, तो ये सबनेट लोकेटेड है माई वीपीसी में, तो मैंने क्लिक किया माई वीपीसी पे। उसके बाद ठीक है, आपके सबनेट का नाम क्या देना है आपको, तो ये प्राइवेट सबनेट है तो उसको मैं नाम दूंगा private, P R I V A T E, private subnet, ये नाम मैंने दे दिया। अवेलेबिलिटी जोन आप वन ए ले सकते हो, वन बी ले सकते हो, वन सी ले सकते हो, कोई भी ले सकते हो। तो फिलहाल मैं वन ए ही लेता हूँ, ठीक है। एक ही जगह पे दोनों सबनेट को मैं रखना चाहता तो वन ए लिया तो भी चलेगा, नॉट अ प्रॉब्लम, ठीक है। उसके बाद इसको मुझे आईपी एड्रेस देना है, तो मैं आईपी एड्रेस दूंगा ten dot zero dot one dot. आपको ध्यान में रखना है वन डॉट देना है, अभी डॉट जीरो देना है, स्लैश ट्वेंटी फोर लिखना है फ्रेंड्स। आपको कितना लिखना है? स्लैश ट्वेंटी फोर। तो आपका ये काम यहाँ पे कंप्लीट हो गया एक चीज, ठीक है। आपको क्रिएट सबनेट करना है फिलहाल, क्या करना है? क्रिएट सबनेट, जो आपने कर दिया है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आपकी इतनी स्टेप्स कंप्लीट हुई, आपने दो सबनेट बनाए, ठीक है। एक पब्लिक वाला बनाया, देख सकते हो आप, और दूसरा आपने प्राइवेट वाला बनाया है। अभी आपको क्या करना है, अभी आपको कोई भी एक पे क्लिक करना है। तो फॉर एग्जांपल इसके पहले मैं एक चीज कर लेता हूं, इंटरनेट गेटवे मेरा बनाने का रह गया है, तो मैं इंटरनेट गेटवे बना देता हूँ, ठीक है। तो इंटरनेट गेटवे पे मैंने क्लिक करना है, यहाँ पे internet gateway, create internet gateway करना है। इसको नाम दे सकते हो, मैं यहाँ इसको नाम देता I G W. I G W shortcut name है, I G W stands for internet gateway. तो मुझे क्या करना है, क्रिएट इंटरनेट गेटवे करना है। तो जो मैंने क्रिएट कर लिया, अब एक क्रिएट होने के बाद एक किसके लिए है, कौन से वीपीसी के लिए है, तो मुझे इसको अटैच करना पड़ेगा ना, तो अटैच टू अ वीपीसी। तो मैंने इसको कहां पे अटैच करना है, माई वीपीसी को। ऑटोमेटिक ये आ जाएगा, देखो आ, आ गया। यहाँ पे क्लिक करो माई वीपीसी, और ये वीपीसी का आईडी आ जाएगा, उसके बाद ऑटोमेटिकली हो जाएगा ये। अटैच इंटरनेट गेटवे करना है आपको, ये इंटरनेट के इंटरनेट गेटवे के साथ अटैच हो गया अभी, है ना। IGW means internet gateway VP के साथ, वीपीसी के साथ अटैच हो गया। इसके नेक्स्ट स्टेप जो है, इसके बाद का जो स्टेप है, वो स्टेप है आपको राउटिंग टेबल बनाना है फ्रेंड्स। क्या बनाना है आपको? राउटिंग टेबल बनाना है। तो मैंने राउट टेबल पे क्लिक करना है, ठीक है। तो सबसे पहला जो मैं राउट टेबल बनाऊंगा, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा क्रिएट अ राउट टेबल, ठीक है। इस राउट टेबल को क्या नाम दूंगा मैं, वीपीसी राउट टेबल। ये किसका राउट टेबल बनने वाला है, वीपीसी राउट टेबल, ठीक है। Route table, VPC route table.
ऐसा मैंने कुछ इसको नाम दे दिया। इतना होने के बाद आपको जस्ट वीपीसी सिलेक्ट करना आपका वर्चुअल प्राइवेट क्लाउड कौन सा है? तो आपका है माई वीपीसी, है ना। तो आपको माई वीपीसी पे क्लिक करना है और आपको जस्ट क्रिएट कर देना है। तो आपका टेबल क्रिएट हो गया। अब आपको टेबल में एंट्री करनी है फ्रेंड्स। क्या करनी है आपको? टेबल में एंट्रीज करनी है, है ना। टेबल तो बना दिया, वो वैसे रखने के लिए नहीं बनाया ना, उसमें क्या करना है हमको? एंट्रीज करना है। तो एंट्रीज करने के लिए वीपीसी राउट टेबल के ऊपर क्लिक करो, ठीक है। आपने जैसे क्लिक किया, जो आप डाउन साइड पे कुछ फील्ड्स देख रहे हो, दिख रहा है आपको, वो इनेबल हो गई। देखो इसको क्लिक किया है ना, तो ये फील्ड इनेबल हो जाएँगी। तो सबसे पहली फील्ड है राउट वाली फील्ड। तो फ्रेंड आपको राउट वाले फील्ड पे क्लिक करना है फ्रेंड्स, जो मैंने कर दिया है अभी, ठीक है। उसके बाद एडिट राउट में आपको जाना है। उसके बाद आपको इंटरनेट पे जाने का रास्ता बता देना है। तो बता देना है आपको जीरो डॉट जीरो, जो आपको पता है, आप इसमें मास्टर हो चुके हो फ्रेंड्स अभी, ठीक है। और यहाँ पे लिखना है इंटरनेट गेटवे, इंटरनेट गेटवे लिख लिया आपने। बाद में आईजीडब्ल्यू आपको ऑटोमेटिकली दिख जाएगा। क्लिक करो, सेव राउट करो फ्रेंड, बहुत ही आसान है, सेव राउट करो, ठीक है, और क्लोज करो, ठीक है। आपने राउट टेबल तो बना दिया वीपीसी के लिए, अभी आपको इसको अटैच करना होगा किसी एक सबनेट के लिए। तो प्राइवेट सबनेट और पब्लिक सबनेट हमारे पास दो चॉइसेस है। तो आपको सभी को पता है कि हम इस टेबल को जो इंटरनेट के साथ कनेक्ट होने वाला है उसको अटैच करेंगे। तो आपको पता है इंटरनेट के साथ कौन डील करेगा, तो पब्लिक सबनेट डील करेगा। तो हम इसको किसको अटैच करना है हमको, पब्लिक सबनेट के साथ। तो सबनेट एसोसिएशन में जाना, एडिट सबनेट एसोसिएशन पे जाना, समझ लेना आपको पता है कि आपकी ट्रैफिक इंटरनेट के साथ कनेक्ट जाने वाली है, इंटरनेट से इंटरेक्ट करने वाली है। तो आपको इसको किसके साथ अटैच करना है, पब्लिक के साथ। देखो यहाँ पे दिख रहा है आपको पब्लिक सबनेट, ये मैं थोड़ा एनलार्ज करता हूँ, देखो आप पब्लिक सबनेट। तो आपको इसको पब्लिक सबनेट को अटैच करना पड़ेगा एंट्री को। तो कर दिया मैंने और आपको जस्ट सेव करना है। तो ये जुड़ गया है अभी फिलहाल किसके साथ, पब्लिक सबनेट के साथ ये जुड़ गया है। इसके बाद वाला स्टेप्स है, आपको क्या करना है, एक EC2 इंस्टेंट लॉन्च करना है। दो EC2 इंस्टेंट लॉन्च करना है। तो सबसे पहला पहला EC2 इंस्टेंट मैं लॉन्च करूंगा। तो मैं आया EC2 पे फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, इंस्टेंट रनिंग जीरो दिखा रहा है, तो मुझे एक इंस्टेंट लॉन्च करना है। बहुत ही आसान स्टेप्स है फ्रेंड्स। तो लॉन्च इंस्टेंस पे जाऊंगा मैं। जैसे मैं लॉन्च इंस्टेंस पे गया, अमेजॉन लिनक्स टू AMI यहाँ पे कुछ लिख के आया, जो मुझे सिलेक्ट करना है, क्योंकि मैं अमेज़न लिनक्स यूज करने वाला हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। तो मैंने फिलहाल वो यूज करना है। कॉन्फ़िगर इंस्टेंट डिटेल्स पे जाना है मुझे, जो मैं गया हूँ अभी। नेटवर्क जो है वो मुझे क्या करना है, माई वीपीसी करना है, तो मैंने फिलहाल कर दिया है माई वीपीसी। उसके बाद मुझे क्या करना है, तो मैं सबसे पहले प्राइवेट बनाना चाहता, कौन सा वाला सबनेट के लिए बनाना चाहता, प्राइवेट। मेरे पास दो ऑप्शंस है, पब्लिक है, प्राइवेट है। तो चलो हम पहले प्राइवेट बना देते हैं। तो प्राइवेट, तो प्राइवेट को पब्लिक आईपी रहेगा क्या? प्राइवेट को कभी भी पब्लिक आईपी नहीं रहता, तो आपको जस्ट डिसेबल कर देना है। तो मैंने डिसेबल कर दिया इसको। इतना काम मेरा कंप्लीट हो चुका है। मुझे जाना है नेक्स्ट, ऐड स्टोरेज पे जाना है। तो ऐड स्टोरेज पे तो एट जीबी सफिशिएंट है, ठीक है। नेक्स्ट करना है, इसका नाम देना है। ये इस मशीन का नाम क्या है, इसका नाम करना है, नामकरण करना है। इसका नाम क्या रहेगा, इसका नाम रहेगा प्राइवेट। तो इसको नाम देता मैं प्राइवेट। ये प्राइवेट मशीन है ना, तो प्राइवेट नाम, चलो ठीक है। उसके बाद सिक्योरिटी ग्रुप पे जाना है मुझे। तो सिक्योरिटी ग्रुप में मुझे कमांड यूज करना है एस एस एच। तो मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा एस एस एच। आपको याद है लिनक्स के लिए एस एस एच रहता है, विंडोज के लिए आरडीपी रहता है, याद करो आप, ठीक है। सोर्स में आपको एनीवेयर कर देना है, कुछ भी नहीं करना है, एनीवेयर कर देना है। तो मैंने जो किया है ऑलरेडी, रिव्यू एंड लॉन्च पे जाना है, तो जो मैं गया हूं अभी, ठीक है, और लॉन्च कर देना है। और आपको यहाँ पे जस्ट क्या बोलना है, मैं यहाँ पे की का नाम देता, create a new key pair. तो की पेयर का नाम दे देता कॉमन। क्या नाम देता मैं, common, C O double M O N, common, क्योंकि मैं दोनों की की कॉमन रखना चाहता। आपकी चॉइस है, आप या तो कॉमन रह सक, रख सकते हैं या तो आप इंडिविजुअल भी रख सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। तो मेरी चॉइस ऐसी है, मुझे कॉमन की रखनी है, तो उन्हें मैंने नाम दे दिया कॉमन, तो ये कॉमन की बन जाएंगी, ठीक है। दोनों के लिए, दोनों भी इस्तेमाल कर पाएंगे इस की को। डाउनलोड की पेयर का ऑप्शन आ गया है, तो इसको मैं डाउनलोड करूंगा। जब ये डाउनलोड हो जाएंगे, देखो यहाँ पे एक एरर दिया उसने, क्या एरर दिया, आ, ये ऑलरेडी प्रेजेंट है बोल रहा, तो मैं उसका नाम चेंज कर देता हूँ, कॉमन, कॉमन नाम चेंज कर सकता हूँ मैं, कॉमन इसका नाम मैं दे देता हूँ कॉमन मशीन, कॉमन मशीन ऐसा कुछ नाम दे दिया मैंने, या तो मैं बोथ मशीन नाम देता था, both machine, both machine, both machine मैंने नाम दे दिया है ना, इसका मीनिंग ही कॉमन हुआ। आप जो मर्जी चाहे वो नाम दे सकते हो। अब मुझे डाउनलोड करना है, डाउनलोड द की पेयर, तो ये की पेयर डाउनलोड हो चुकी है अभी, आप देख सकते हो। और उसके बाद आपको लॉन्च इंस्टेंस करना है, तो इंस्टेंट आपका लॉन्च हो जाएगा। तो आपने सबसे पहली जो मशीन अभी क्रिएट की है वो कौन सी मशीन क्रिएट की है, प्राइवेट मशीन क्रिएट की है। अभी आपको पब्लिक मशीन भी क्रिएट करना है, तो कुछ इस प्रकार के स्टेप्स आपको, इस तरह के स्टेप्स आपको पब्लिक मशीन के लिए भी करना है। तो देखो प्राइवेट मशीन अभी बंद बंद रही है, तो अब दूसरी करूँगा लॉन्च, मैं लॉन्च इंस्टेंट पे जाऊँगा, दूसरी कौन सी करूँगा, पब्लिक, ठीक है। फिर से अमेज़न लिनक्स में लेने वाला हूँ, तो सिलेक्ट करना है मुझे, सिलेक्ट किया मैंने। उसके बाद देखो नेक्स्ट फील्ड आ गई, कॉन्फ़िगर इंस्टेंट डिटेल्स। अभी ये मशीन कौन सी है, पब्लिक है। नेटवर्क कौन सा है आपका, माई वीपीसी आपका नेटवर्क है, ठीक है। उसके अंदर आपका सबनेट कौन सा है, अभी पब्लिक सबनेट है फ्रेंड्स। प्रॉपरली देखो, पब्लिक सबनेट के ऊपर क्लिक करो। अब पब्लिक सबनेट इंटरनेट का यूज कर पाएगा तो उसका आईपी मुझे क्या करना पड़ेगा, इनेबल करना पड़ेगा। तो जो मैंने करना है इनेबल, मैंने इनेबल कर दिया है अभी आईपी एड्रेस को फ्रेंड्स, मैंने आईपी एड्रेस को इनेबल कर दिया है। नेक्स्ट एज स्टोरेज पे मैं गया, ठीक है। अब स्टोरेज तो एट जीबी है, ठीक है। नेक्स्ट इसका मुझे नेमिंग सेरेमनी करना है, इस मशीन को कुछ नाम देना है, तो मैंने नाम देना है, नेम लिखना है, और इसका मैं नाम क्या दूँगा, public, P U B L I C, इसका नाम मैंने पब्लिक दे दिया है। देखो यहाँ पे आ गया, मैं दे सकता हूँ मैन्युअली, कुछ भी नाम दे सकता हूँ, ठीक है। Not mandatory public ही देना है, आप कुछ भी दे सकते हो, ठीक है। आपको जैसा मर्जी चाहे वैसे आप कर सकते हो। कॉन्फ़िगर सिक्योरिटी ग्रुप, अब कॉन्फ़िगर सिक्योरिटी ग्रुप फील्ड आ चुकी है। यहाँ पे आपको सोर्स में जाके एनीवेयर कर देना है फ्रेंड्स। क्या कर देना है, एनीवेयर। एसएसएच क्यों रखना है, क्योंकि आप लिनक्स की मशीन यूज कर रहे हो। अगर आप विंडोज की मशीन यूज करते थे तो क्या आता था, आरडीपी आता था। तो फिलहाल हमने लिनक्स यूज किया है। उसके बाद क्या करना है, रिव्यू एंड लॉन्च करना है friends. Review and launch, launch कर देना है। तो लॉन्च करने के बाद choose a existing key pair option आ चुका है। तो मैंने क्या बोला, बोथ मशीन, तो चूज एग्जिस्टिंग जो ऑलरेडी है वही की मुझे फिर से रीयूज करनी है, ठीक है। जो की मेरे पास ऑलरेडी है उसको मुझे रीयूज करना है। तो यहाँ पे ऑप्शन है choose an existing key pair, तो मुझे वही यूज करनी है, नई बनानी नहीं है। मैं नहीं बना सकता हूं, पर मैं नहीं बनाऊँगा, मैं सेम की को दो बार यूज करूँगा। तो select the key pair, key pair का नाम है बोथ मशीन डॉट पीएम। तो हम यहाँ पे ढूंढते हैं, कहीं दिखती है कि हमको बोथ मशीन डॉट पीएम, आपको ढूंढना है यहाँ पे बोथ मशीन डॉट पीएम। देखो मिल गया आपको बोथ मशीन, ठीक है। यही वो की है, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ मैं उसको। एक्नॉलेज करना है, इधर टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करनी है। I acknowledge that I have access to the selected private key both machine dot PM and that without this file I won't be able to log in to my instance. इसका मीनिंग ये हुआ कि अगर ये की नहीं रहेंगी तो मैं इसको मेरे इंस्टेंट को login नहीं कर सकता, ये इसका मीनिंग है। तो मुझे ये इसको एस करना है। तो मैं अभी फ़िलहाल इंस्टेंट को लॉन्च कर देता हूँ। लॉन्च इंस्टेंट्स, अभी मेरा ये भी इंस्टेंट लॉन्च हो जाएगा। ये लॉन्च हो रहा अभी, ठीक है, ये लॉन्च हो गया है अभी। व्यू इंस्टेंट में जाऊँगा तो मेरे पास अभी दो इंस्टेंट्स है फ्रेंड्स। कितने इंस्टेंट है? दो इंस्टेंट है। अब मुझे क्या करना है, इसके बाद मुझे एक नोटपैड ओपन करना है। देखो मैं क्या करूँगा, एक नोटपैड लूँगा, मैंने जो ले लिया है नोटपैड, यहाँ पे कुछ नाम टाइप करूँगा। तो सबसे पहला नाम करूँगा public, P U B L I C, public जो मशीन है मेरी, और दूसरी है private, P R I V A T E, private machine. Public machine को दो आईपी एड्रेसेस है, कौन कौन से है? पब्लिक आईपी, इसको कौन से आईपी एड्रेस है? P U B L I C, public IP address है फ्रेंड्स, पब्लिक आईपी एड्रेस है। दूसरा आईपी एड्रेस किस कौन सा है इस मशीन को, पब्लिक मशीन को प्राइवेट आईपी एड्रेस है, P R I V A T E, private IP है इसको, दो आईपी एड्रेस है इसको, ठीक है। प्राइवेट मशीन को कौन सा आईपी एड्रेस है? सिर्फ प्राइवेट आईपी रहता है, प्राइवेट मशीन को पब्लिक आईपी नहीं रहता है, तो इसको रहता है प्राइवेट आईपी। तो यहाँ पे मुझे लिखना है प्राइवेट आईपी, ठीक है। अभी मुझे वो जो आईपी है वो यहाँ पे नोट डाउन कर लेने हैं, तो मैं क्या करूँगा, नोट डाउन करूँगा। सबसे पहले मैं प्राइवेट के ऊपर क्लिक करूँगा, तो प्राइवेट के ऊपर क्लिक करने के बाद मैं जाऊँगा नेटवर्किंग में। कहा जाऊँगा मैं, देखो प्राइवेट पे मैंने क्लिक किया फ्रेंड्स, नेटवर्किंग में मैं गया तो मुझे मेरा आईपी एड्रेस दिख जाएगा, वो रहेगा प्राइवेट आईपी एड्रेस, देख सकते हो आप। ये देखो इसको प्राइवेट आईपी मिल चुका है ten dot zero dot one dot six forty six, ये प्राइवेट आईपी एड्रेस इसको मिल चुका है। मुझे क्या करना है, इसको कॉपी करना है सिंपली और पेस्ट करना है मेरे नोटपैड में। तो प्राइवेट आईपी मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है अभी। उसके बाद मुझे पब्लिक मशीन के ऊपर क्लिक करना है। प्राइवेट मशीन का आईपी मेरे मैंने लिख लिया है, ठीक है, पेस्ट किया है। अब मैं पब्लिक मशीन को क्लिक करूँगा, ठीक है। उसके बाद उसका नेटवर्किंग में जाऊँगा, मैं देखूँगा इसको आईपी मिला है या नहीं मिला है। यस, इसको भी आईपी एड्रेस मिला है, पब्लिक आईपी। इसको देखो दो आईपी एड्रेस आपको दिख रहे हैं। पहला वाला आईपी एड्रेस है वो है पब्लिक आईपी एड्रेस। तो मैंने क्या करना है, इसको कॉपी कर देना है फ्रेंड्स। तो कॉपी कर दिया मैंने। नोटपैड पे जाना है, नोटपैड में पब्लिक की जगह इसको पेस्ट कर देना है, ठीक है। इसके बाद प्राइवेट आईपीवी4 एड्रेस देखो फ्रेंड्स आप, प्राइवेट आईपी एड्रेस इसका डॉट फिफ्टी सेवन है, ten dot zero dot zero dot dot fifty seven. इसको मुझे क्या करना है, प्राइवेट के आगे पेस्ट कर देना है, जो मैंने कर दिया है अभी फ्रेंड्स। इतना स्टेप्स आपने कंप्लीट कर देना है, ठीक है। इसके बाद क्या करना है ये भी मैं आपको बताता। इसके बाद आपको जो की पेयर है उसको आपको कन्वर्ट कर लेना है। तो ये मैंने ऑलरेडी एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लिया है, पुट्टीजेन नाम है उसका, P U double T Y, PuTTYgen. तो पुट्टीजेन सॉफ्टवेयर के ऊपर मैंने क्लिक करना है, लोड पे क्लिक करना है, और जो मेरी की है, मेरी की कौन सी है, मेरी की है बोथ मशीन डॉट पी एम। आपको दिख रही है यहाँ पे both machine dot P M, yes दिख रही है आपको। इसके ऊपर क्लिक करो, ओपन करो।
ओके करो और इसको सेव करो। सेव प्राइवेट की, है ना, सेव करना है, यस बोलना है, इसको नाम देना है। नाम भी मैं दूंगा बोथ, नाम क्या दूंगा, बोथ, बोथ मशीन, ठीक है। सेम नाम दिया तो चलेगा, नहीं तो सिंगल नाम भी चलेगा। इसको मैंने बोथ नाम दे दिया फ्रेंड्स, बोथ, ठीक है। और इसको मैंने सेव, सेव करना है, ठीक है। सेव कर दिया मैंने इसको, ये सेव हो गई अभी मेरी की। अभी मुझे क्या करना है, इंपॉर्टेंट स्टेप्स है, इतनी स्टेप्स में मुझे नहीं लगता किसी को कुछ डाउट होगा करके, ठीक है। एक क्लियर है अभी। अभी देखो हमारा इंस्टेंट रेडी हुए है या नहीं रेडी हुए है, मैं इसको रिफ्रेश करके देखता। I think आप जस्ट देखो अपने इंस्टेंट रेडी हुए या नहीं रेडी हुए। दोनों भी इंस्टेंट रेडी हो चुके हैं फ्रेंड्स, दोनों भी इंस्टेंट रेडी हो चुके हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको एंड पॉइंट पे जाना है। देखो फ्रेंड्स यहाँ पे इंस्टेंट रेडी हो चुके हैं, टू बाय टू दिख रहा है आपको, तो आपको सर्विसेज में जाना है। उसके बाद आपको वीपीसी पे जाना है। किस पे जाना है, वीपीसी। वीपीसी का ही आपको दिख रहा है क्या, ये देखो आपको यहाँ पे वीपीसी दिख रहा है, राइट। वीपीसी आपको दिख गया है अभी फ्रेंड्स। बहुत ही आसान और सरल है, लैब बहुत ही आसान है, कुछ भी नहीं है। रिपीटेशन ऑफ स्टेप्स है, कुछ स्टेप्स तो आपको ऑलरेडी क्लियर हो चुकी होंगी, ठीक है। अभी आपको ढूंढना है एंड पॉइंट कहीं दिखता है क्या। देखो यहाँ पे एंड पॉइंट नाम की फील्ड दिख रही है आपको, क्या दिख रहा है आपको, एंड पॉइंट। इस एंड पॉइंट पे आपको क्लिक करना है फ्रेंड्स। क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे आपने एंड पॉइंट पे क्लिक किया, आपको क्लिक करना है क्रिएट एंड पॉइंट पे। तो आपने क्रिएट एंड पॉइंट पे क्लिक किया फिलहाल, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, तो आपको S3 bucket जो आपका स्टोरेज डिवाइस है, जो आपको प्राइवेट के साथ अटैच करना है, उसको ढूंढना है। तो आपको ढूंढना है, देखो मैं क्या ढूंढता हूं उसको ही आपको ढूंढना है। यहाँ पे आपको कहीं S3 दिखाई दे रहा है क्या, S3। तो ये जो पेज है, इस पेज पे मुझे S3 दिखाई दे रहा क्या, नहीं दिखाई दे रहा है। किसी को भी S3 दिखाई नहीं दे रहा। दिखाई दे रहा क्या आपको, नहीं दिखाई दे रहा। अभी हमको नेक्स्ट पेज पे जाना है। इसका नेक्स्ट पेज है, देखो यहाँ पे क्लिक करना है नेक्स्ट पेज के लिए। ये जो एरो है ना, यहाँ पे क्लिक करना है। ये आ गया आपका नेक्स्ट पेज। नेक्स्ट पेज पे जाने के बाद आपको ढूंढना है कि आपको S3 दिखता है क्या, आपको S3 दिखता है क्या, ठीक है। ये देखो आपको S3 दिख गया है यहाँ पे, देखो S3 दिख गया आपको, देखो S3 gateway दिख गया आपको फ्रेंड्स। आपको क्या दिख गया, S3 gateway. इसको आपको क्लिक करना है, जो मैंने करना है यहाँ पे। मैंने S3 gateway पे जैसे ही क्लिक किया, ऐसा स्क्रीन में चेंज हो गए। देखो S3 पे जैसे मैंने क्लिक किया तो ऐसा कुछ चेंज होगा। देखो S3 पे मैंने क्लिक किया तो कुछ चेंजेस हुए स्क्रीन में। अब मुझे एक, एक बार को उसको प्रॉपरली देखना है। S3 के ऊपर क्लिक करने के बाद गेटवे के ऊपर यहाँ पे कुछ इस प्रकार आया, वीपीसी नाम का एक फील्ड आया। तो वीपीसी कौन सा है फ्रेंड मेरा, मेरा वीपीसी है माई वीपीसी। मेरा वीपीसी कौन सा है, माई वीपीसी पे मुझे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब ये तो माई वीपीसी भी इसमें आ गया।
अब मुझे ये देखो यहाँ पे नेक्स्ट फ़ील्ड क्या है, मुझे इसको अटैच करना है कहीं तो भी, ठीक है। तो मुझे पता है कि मुझे अटैच क्या करना है, प्राइवेट सबनेट को अटैच करना है। मुझे बकेट S3 bucket, मैंने जैसे बोला था ना आपको, मैंने क्या बोला था आपको, आपका जो S3 bucket है, आपका ये जो बकेट हमने अभी बताया, इसको हमने सबसे पहले वीपीसी सिलेक्ट किया, माई वीपीसी। अभी ये जो S3 bucket है ये किसको कनेक्ट है, ये प्राइवेट को कनेक्ट होगा VPC Endpoint के थ्रू। तो मुझे कौन सा सबनेट सिलेक्ट करना चाहिए, प्राइवेट सबनेट सिलेक्ट करना चाहिए। तो मैं वैसे ही करूंगा, मैं क्या करूंगा, प्राइवेट सबनेट को सिलेक्ट करूंगा। देखो यहाँ पे कहीं प्राइवेट दिखता है क्या, देखो आप यहाँ पे आपको दिख गया प्राइवेट सबनेट। तो आपको क्या करना है, प्राइवेट सबनेट के ऊपर क्लिक करना है। तो ये हो गया क्लिक प्राइवेट सबनेट, ठीक है। तो इतना सारा मैंने कंप्लीट कर लिया है मेरा, कितना आसान है देखो फ्रेंड्स, सभी चीजें ऑटोमेटिकली आ जाएंगी, आपको कुछ भी ज्यादा करना नहीं है। और क्रिएट एंड पॉइंट पे क्लिक करना है, तो आपका एंड पॉइंट क्रिएट हो चुका है, ठीक है। तो ये आपका एंड पॉइंट रहा, इसको आप ने, नाम दे सकते हो, नेम भी दे सकते हो। देखो नेम देना एकदम सरल है, यहाँ पे जाओ उसको नेम दो VPC end point, E N D P O I N T, आप नाम भी दे सकते हो, VPC Endpoint, एकदम सरल है। तो हमारा इतना काम कंप्लीट हो चुका है। अब सबसे इंपॉर्टेंट टास्क जो है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ फ्रेंड। अभी अभी सभी को यहाँ से सब क्लियर हो चुका होगा। अभी हमारी इंपॉर्टेंट स्टेप स्टार्ट होने वाली है, प्लीज पे अटेंशन, ठीक है। आपको प्रॉपरली समझ लेना है कि मैं क्या करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो अभी फिलहाल मैं जाऊंगा, कहाँ पे जाऊंगा, मोबैक्स स्ट्रीम सॉफ्टवेयर के ऊपर। तो मोबैक्स स्ट्रीम सॉफ्टवेयर के ऊपर मैं आया हूं, ठीक है। मुझे जाना है सेशन के जगह, ये देखो सेशन दिख रहा है आपको यहाँ पे कुछ, सेशन पे मुझे क्लिक करना है। मैं एक प्रोटोकॉल यूज करूंगा एसएसएच, तो मैंने एसएसएच के ऊपर क्लिक कर देना है। अब मेरा होस्ट नेम क्या रहेगा, देखो रिमोट होस्ट बोला है यहाँ पे, देखो क्या बोला है, रिमोट होस्ट। तो रिमोट होस्ट मीन्स मेरा पब्लिक आईपी एड्रेस, ठीक है ना। अब मैं क्या करने वाला हूं ये मैं बता देता हूं। अब मैं पब्लिक मशीन के थ्रू प्राइवेट मशीन के अंदर जाऊंगा, मैं पब्लिक मशीन के थ्रू प्राइवेट के अंदर जाऊंगा फ्रेंड्स। मैं पब्लिक सबनेट में जाऊंगा, उसके बाद पब्लिक सबनेट से मैं प्राइवेट में जाऊंगा और इस बकेट में जाऊंगा। तो मैं वैसा ही करता हूं। तो मुझे लगेगा आईपी एड्रेस, तो मुझे कौन सा आईपी एड्रेस लगेगा पब्लिक मशीन की तरफ जाने के लिए, पब्लिक आईपी एड्रेस लगेगा। तो मैं, मैंने क्या करना है, इसको कॉपी करना है, पब्लिक आईपी को कॉपी करना है जो मैंने कर दिया है। यहाँ पे रिमोट होस्ट पे इसको पेस्ट करना है, कंट्रोल we करना है। उसके बाद आपको की देनी है, आपने जो की डिक्रिप्ट की है फ्रेंड्स, आपने जो की डिक्रिप्ट की है वो क्लिक, वो की आपको इसको प्रोवाइड करनी होगी, है ना। वैसे तो होगा नहीं, तो आपको जाना पड़ेगा एडवांस एसएसएच सेटिंग में।
तो मुझे क्लिक करना है यहाँ पे, यहाँ पे है फ़ील्ड यूज़ प्राइवेट की नाम की, तो यहाँ पे मैंने क्लिक करना है यूज़ प्राइवेट की, ठीक है। और उसको या, या देखो आप, या आपको एक फ़ाइल दिख रही छोटी सी ब्लू कलर की, स्काई ब्लू कलर का आपको कुछ लोगो दिख रहा होगा, राइट। इस लोगो के ऊपर आपको क्लिक कर देना है सिंपली, और आपको क्या, आपने की का नाम दिया था बोथ नाम दिया था, क्या दिया था फ्रेंड आपने नाम, बोथ। बोथ के ऊपर क्लिक करना है, ओपन कर देना है। आपने इतना कर लिया, अभी आपको ओके करना है सिर्फ। क्या करना है फ्रेंड, आपको ओके करना है। तो मैंने ओके कर डाला। देखो जैसे ही मैंने ओके किया मेरा एक स्क्रीन आ गया। अब ये login एज बोल रहा मुझे, देखो login एज बोल रहा। तो जो अमेज़न लिनक्स है उस मशीन का login जो है वो रहता है EC2 user, EC2 user रहता है। देखो EC2 user रहता है इसका login. तो मुझे वो क्लिक कर देना है इसके ऊपर, ठीक है। तो एंटर करना है मुझे, तो एंटर किया। देखो अभी मैं आ गया लिनक्स के अंदर आ गया मैं, देखो अमेज़न लिनक्स के अंदर आ गया मैं, आ गया कि नहीं आ गया, आ गया मैं। पब्लिक आईपी का यूज करके मैं आ गया, बट इस मशीन का ये प्राइवेट आईपी एड्रेस है। देखो आप, ये कौन सा आईपी एड्रेस है, प्राइवेट आईपी एड्रेस है। पब्लिक मशीन का प्राइवेट आईपी एड्रेस है, आप यहाँ पे देख सकते हो। 57 दिख रहा है आपको, ये देखो मैंने ऑलरेडी नोट डाउन किया था, ये देखो 57 ही है ना। आपको प्राइवेट एक्सेस मिला अभी, है ना। पब्लिक आईपी एड्रेस का यूज करके आप उस मशीन के तरफ पहुँचे हो। कौन से मशीन के तरफ, पब्लिक मशीन के तरफ, और आप भी आपको उसका प्राइवेट आईपी का एक्सेस मिल गया है। देखो आप आ गए हो अंदर। अभी आपको करना क्या है, अभी आपको प्राइवेट मशीन के अंदर जाना है। सबसे पहला टास्क, आपको कौन से मशीन पे जाना है, प्राइवेट सबनेट के अंदर जाना है आपको। तो उसके लिए कुछ परमिशंस लगेंगी, तो परमिशंस लगेंगी सुपर यूजर की, ठीक है। सुपर यूजर मींस ये पूरा एक्सेस दे पाएगा आपको। यहाँ पे डॉलर दिख रहा, देखो यहाँ पे आपको डॉलर दिख रहा ना फ्रेंड, ये सुपर यूजर नहीं है, डॉलर को इतनी परमिशन नहीं है, हैश को ज्यादा परमिशन है। तो हैश को बोला जाता है रूट यूजर, मेन यूजर। इस मशीन का जो मालिक है, जो मेन है, वो रहता है super user friend, super user बोला जाता है उसको। तो उसके लिए कमांड होती है, वो मैं कमांड टाइप करूँगा। S U, S U stand for super user can do, ठीक है। तो मुझे लिखना पड़ेगा सूडो, सबसे पहले लिखना पड़ेगा S U D O sudo super user can do, फिर लिखना पड़ेगा एस यू, फिर लिखना पड़ेगा आइपन। इतना मैंने लिख लिया तो ये डॉलर चला जाएगा, उसके जगह पे हैश आ जाएगा। देखो आ गया हैश, डॉलर चला गया, इसके जगह पे हैश आ गया। अब मैं थोड़ा स्क्रीन को क्लियर कर देता हूँ, स्क्रीन पे बहुत ज्यादा ये हो गया है, क्या बोलते हैं उसको, रश हो गया है बहुत वर्ड्स का, तो मैं इसको क्लियर कर देता हूँ थोड़ा। C L E A R command है, स्क्रीन क्लियर हो गई। अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट कमांड टाइप करता हूँ फ्रेंड्स। तो कमांड कौन सी टाइप करना, तो सबसे पहले आपको प्राइवेट मशीन को एक्सेस करने के लिए फ्रेंड्स क्या लगेंगी? की लगेंगी। आपको प्राइवेट मशीन के लिए को एक्सेस करने के लिए की लगेंगी। की तो कॉमन है दोनों की, दोनों की भी की क्या है? कॉमन है फ्रेंड, ठीक है। बट वो की अभी मैं रीड नहीं कर सकता, है ना, उस की को मुझे रीड करना है। मेरा प्राइवेट जो मशीन है ना, प्राइवेट मशीन मीन्स कौन सा? सबनेट, जो प्राइवेट सबनेट है, उस प्राइवेट सबनेट के अंदर जो मेरा मशीन रेडी है, उस सबनेट के अंदर जो मशीन है प्राइवेट, उसने मेरे की को रीड करना चाहिए। उसके लिए मुझे एक एक्सेस देना पड़ता, ठीक है। तो मैं वो भी बताऊँगा आपको। तो सबसे पहले हमारा की का जो नाम है उसको मैं रीनेम करता हूँ फ्रेंड। मेरा की अभी, अभी मेरे की का नाम क्या है फिलहाल फ्रेंड? अभी फिलहाल मेरे की का नाम है कॉमन। देखो फ्रेंड, अभी फिलहाल मेरे की का नाम क्या है? कॉमन। तो मैं की का नाम चेंज करता हूँ, तो मैं वी आई, वी आई नाम का एक एडिटर आता है फ्रेंड, वी आई नाम का एक एडिटर आता है, इस एडिटर से मैं मेरे की का नाम चेंज कर देता हूँ। मैं मेरे की का नाम देता हूँ एबीसी, abc dot PEM देता हूं मैं। मेरे की का नाम क्या दिया मैंने? एबीसी डॉट पीईएम दिया। एंटर किया। मैंने क्या करना है फ्रेंड? एंटर करना है। एंटर जैसे किया तो आपको ऐसा कुछ स्क्रीन दिख रहा फ्रेंड, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, देखो ये नोटपैड पे मैं कुछ लिखने जा रहा हूं। सबसे पहले आपको आई को एंटर करना है, आई को एंटर करना है। तो मैंने किया यहाँ पे, देखो मैंने आई पे एंटर करना है, तो मुझे बोलना है यहाँ पे आई, आई आपकी कीबोर्ड पे I word है ना, उसको एंटर करना है। देखो इधर इंसर्ट लिख के आया, I stands for insert, insert means आप अभी इसमें कुछ लिख सकते हो। उसके बाद मुझे क्या करना है मैं आपको बताता हूं। उसके बाद मुझे डाउनलोड्स में जाना है। कहाँ जाना है फ्रेंड्स? मुझे डाउनलोड्स में जाना है। तो मेरा डाउनलोड्स यहाँ पे प्रेजेंट है। देखो यहाँ पे बोथ मशीन डॉट पीएम नाम की की है फ्रेंड्स, यहाँ पे बोथ मशीन डॉट पीएम नाम की की है। इसको मुझे क्या करना है, ओपन करना है एडिट प्लस से। Open with edit plus, edit plus freely available है, या तो आप इसको नोटपैड से भी ओपन कर सकते हो। तो मैंने एडिट प्लस से ओपन किया इसको मैंने, तो मेरा ये पूरा की लिख के आया यहाँ पे। दिख रहा आपको सभी को की begin R S A private key दिख, दिख गया आपको। आपको कंट्रोल सी करना है, कंट्रोल सी मीन सिलेक्ट, पहले कंट्रोल ए करना है, तो मैंने कंट्रोल ए किया, इसको कंट्रोल सी करना है फ्रेंड्स, मीन्स कॉपी करना है, ऐसे कॉपी करना है। देखो मैंने कॉपी करना है, इसको कॉपी कर दिया मैंने। उसके बाद क्या करना है, मैंने आई नाम की बटन ऑलरेडी दबाई थी, मुझे सिर्फ राइट क्लिक करना है। जैसे मैंने राइट क्लिक किया, यहाँ पे ओके कर देना है। देखो फ्रेंड्स ये मेरी की है, इसको मैंने ओके कर देना है, एक की यहाँ पे आ गई। इसके बाद मुझे क्या करना है मैं आपको नोटपैड पे बताता। इसके बाद मुझे एस्केप ई सी एस, ई सी एस की जो रहती ना आपके कीबोर्ड पे, उसकी ई सी एस को क्लिक करना है, एक ही बार क्लिक करना है। उसके बाद मुझे कोलान डब्ल्यू क्यू देखना है, तो मेरा ये सेव हो जाएगा। ये जो मैंने बनाया है ना abcd.pem, इसमें मेरा ये पूरा सेव हो जाएगा। तो मैंने क्या करना है अभी, E C S, E C S के ऊपर क्लिक करना है। तो मैंने क्लिक करना है ECS के ऊपर, जो मैंने कर दिया है अभी, देखो ECS के ऊपर मैंने क्लिक किया। उसके बाद मुझे क्या करना है, उसके बाद मुझे कोलन, देखो मैंने क्या करना है, देखो मैंने यहाँ पे लिखा है ना कोलन डब्ल्यू क्यू लिखना है। तो मैंने लिखना है colon colon W Q, W Q लिखना है, है ना। कोलन आने के लिए आपको शिफ्ट दबाना पड़ेगा। क्या दबाना पड़ेगा, शिफ्ट दबा के कोलन के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, है ना। शिफ्ट बटन जो होता है ना उसको आपको क्लिक करना पड़ेगा, और कोलन कहाँ पे रहता है कीबोर्ड पे, है ना, तो वो कोलन आ जाएगा, नहीं तो सेमी कोलन आ जाएगा, राइट। तो शिफ्ट हम यूज करेंगे, डब्ल्यू क्यू दबाएँगे, एंटर कर देंगे। तो ये अभी वी आई एडिटर ने एबीसी की को सेव कर दिया है। तो ऑलरेडी ये उसका ये था, है ना, ये उसका डिटेल्स था वो उस की का। तो ये किसमें सेव हो गया अभी, एबीसी में सेव हो गया फ्रेंड्स। बहुत ही आसान है। अभी ये एबीसी की मैं रीड नहीं कर सकता, एबीसी की मैं रीड नहीं कर सकता, इसके लिए कमांड है C H M O D. C H M O D means change the mode. तो ये चेंज द मोड कमांड है। 700 मीन्स इस की को मैं रीड कर पाऊँगा। 700 मीन्स क्या होता है, इस की को मैं रीड कर पाऊँगा। अगर मैंने ट्रिपल सेवन लिखा तो आप इस की के अंदर लिख पाएँगे कुछ और एक्स्ट्रा ऐड कर पाएँगे। तो फिलहाल मुझे इसका काम नहीं है, सिंपली आपको ध्यान में रखना है, है ना, आपको जहन में रखना है C H M O D seven hundred लिखना है। आपके की का नाम क्या था, आपके की का नाम है A B C dot P E M. आपको इतना लिखना है फ्रेंड, सिर्फ इतना लिखना है आपको, ठीक है। तो अभी A B C dot P E M ये जो की है तो कोई दूसरा मशीन इसको रीड कर पाएगा, है ना, राइट। तो मैंने करना है C H M O D seven hundred A B C dot P M, enter कर देना है फ्रेंड्स। देखो बहुत ही आसान है, एंटर कर देना है। अभी ये की मेरा आईपी एड्रेस रीड करेगा, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये की अभी मुझे प्राइवेट, जो मेरा प्राइवेट मशीन है, सब नेटवर्क, प्राइवेट सब नेटवर्क में मेरा जो मशीन है उसको प्रोवाइड करना है, so that he can read, that machine can read this key. तो मुझे लिखना है S S H, S S H, S S H, ये प्रोटोकॉल है। उसके बाद आईपन आई इंटरएक्टिव एबीसी की का नाम एबीसी डॉट पीएम, ये की अब ये मशीन रीड कर पाएगा, उसको पढ़ पाएगा, है ना। सी एच एम ओ डी किया ना मैंने, अब ये पढ़ पाएगा, उस की को, की को रीड कर पाएगा। तो एबीसी डॉट पीएम मुझे लिखना है ई सी टू, उसका यूजर नेम भी लिखना है, ई सी टू यूजर, क्या लिखना है फ्रेंड, ई सी टू यूजर। मुझे लिखना है एट द रेट, फ्रेंड देखो स्टेप्स प्रॉपरली देखो, एट द रेट लिखना है। उसके बाद जो प्राइवेट मशीन का आईपी एड्रेस है वो कितना है, ten dot zero dot one dot forty six ये है उसका प्राइवेट आईपी एड्रेस। इसको कॉपी कर देना है आपको सिंपली और यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट कैसे करोगे आप, सिर्फ राइट क्लिक करो, पेस्ट हो जाएगा। ये हो गया अभी आईपी एड्रेस। अभी आप ये आईपी एड्रेस देखो, ये आईपी एड्रेस क्या है, ten dot zero dot fifty seven. अभी हम कौन से मशीन में हैं, हम अभी पब्लिक मशीन में हैं फ्रेंड्स, है ना। अभी हमको कहाँ पे जाना है, अभी हमको प्राइवेट मशीन के अंदर जाना है। तो मैंने कर दिया इतना और मैं एंटर करूंगा, तो मैंने एंटर कर देना है। तो एंटर करने के बाद कुछ मैसेज आएगा, are you sure that, are you sure you want to continue connecting, yes बोलना है मुझे। क्या बोलना है, एस बोलना है। तो जैसे मैंने एस बोला तो मैं मशीन के इसमें आ गया। देखो आप, अब मशीन का आईपी एड्रेस चेंज हो गया। देखो मैं कौन से मशीन में आ गया अभी, मैं प्राइवेट मशीन में आ गया फ्रेंड। अभी कौन से मशीन में आ गया, प्राइवेट सब नेटवर्क में मैं अभी आ गया हूं, ठीक है। अभी मुझे कुछ आइडेंटिटी का इश्यू आएगा। किसका इश्यू आएगा फ्रेंड, मुझे आइडेंटिटी का इश्यू आएगा, तो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं सुपर यूजर का एक्सेस लूंगा। आपको मैंने बताया था सुपर यूजर का एक्सेस लेना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। क्यों रहता है, क्योंकि ये डॉलर जो है ना फ्रेंड, ये डॉलर इसके पास ज्यादा पावर्स नहीं है, हैश को ज्यादा पावर्स है, हैश मीन्स रूट यूजर को ज्यादा पावर है। तो मुझे लिखना है S U D O, sudo means super user, dollar means normal user, sudo means super user, super user can do anything, ऐसा इसका मीनिंग होता है, ठीक है। एस यू लिखना है, आइपन लिखना है, एंटर कर देना है। इतना करने के बाद क्या करना है, देखो फ्रेंड, इतना करने के बाद क्या करना है, आपको लिखना है ए डब्ल्यू एस, क्या लिखना है आपको, ए डब्ल्यू एस, बाद में कमांड लिखनी है configure, C O N F I G U R E, आपने कॉन्फ़िगर लिखना है, एंटर करना है। अब यहाँ पे आएगा A W S access key ID. अब ये तो नई चीज है, ये कैसी आ गई, कहां से आ गई, बहुत ही आसान है, ये आपके पास ऑलरेडी है। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आपको क्रिएट करना पड़ेगा आईडी, है ना। आईडी स्टैंड फॉर आइडेंटिफिकेशन और ऑथेंटिकेशन, ये आईडी आपको क्रिएट करना पड़ेगा। तो ये आईडी रहता कहाँ पे है, मैं आपको बताना चाहता। आपका जो एडब्ल्यूएस का अकाउंट है उस अकाउंट में जाओ आप, आप यहाँ पे जाओ, देखो यहाँ पे आओ और आप देखो माय सिक्योरिटी क्रेडेंशियल्स, देखो आप माय सिक्योरिटी क्रेडेंशियल्स पे आओ, यहाँ पे क्लिक करो आप फ्रेंड्स, क्लिक करो। आपने क्लिक किया यहाँ पे, आपको यहाँ पे दिखेगा एक्सेस आईडी, देखो एक्सेस कीज दिख रहा आपको यहाँ पे, इस पे क्लिक करो तो मेरी ऑलरेडी एक्सेस की मैंने है मेरे पास। ये देखो फाइव फेब म्हणजे आज की फाइव तारीख है ना, मैंने ऑलरेडी क्रिएट कर ली है ऑलरेडी, ठीक है। और अगर आपके पास नहीं है तो मुझे यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हो, क्रिएट न्यू एक्सेस की। आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो एक नई की बन जाएँगी, ठीक है। तो एक सीएसवी फाइल डाउनलोड होती है, एक्सेल जैसी फाइल रहती है, इसके ऊपर क्लिक करने से वो डाउनलोड हो जाती है। तो मैंने ऑलरेडी की है, मैं बार बार नहीं करूँगा डाउनलोड, ऑलरेडी की है। देखो रूट की नाम का यहाँ फील्ड है एक, ठीक है। तो इसको मैं ओपन करूँगा फिलहाल, तो मैंने ओपन करना है, तो मैं एडिट प्लस से भी ओपन कर सकता हूँ या दूसरा वे से भी ओपन कर सकता हूँ, ऐसा भी ओपन कर सकता हूँ मैं, या तो मैं ऐसे भी ओपन कर सकता हूँ, दोनों भी सेम है फ्रेंड, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। अभी जो एक्सेस की आपको दिख रही है, इक्वल्स टू जो दिख रहा है ना, इक्वल्स टू के बाद देखो अब यहाँ पे आपको फॉन्ट साइज कम दिख रही होंगी, तो मैं एडिट प्लस से ओपन करता है, यहाँ पे फॉन्ट साइज आपको कम दिखेंगी। तो मुझे की से मतलब है, आप कैसे भी ओपन करो, की से मतलब है। एक्सेस की आईडी आपको दिख रही है, इक्वल्स टू के बाद ये पूरा आपको कॉपी करना है, यहाँ तक कंट्रोल सी करना है, और यहाँ पे आपको कंट्रोल मीन्स आपका राइट क्लिक दबाना है माउस का, तो ये गई आ गई यहाँ पे, और जस्ट एंटर करना है। अब मुझे बोलेंगे सीक्रेट एक्सेस की, तो मुझे सीक्रेट एक्सेस की भी यहाँ पे ही मिल जाएँगी फ्रेंड्स। तो ये वाली है AWS Secrete Key दिया है, तो इक्वल्स टू के बाद जितना भी है उतना कॉपी कर लो फ्रेंड्स, कंट्रोल सी कर लो, मिनिमाइज कर लो, और क्या कर लो, राइट क्लिक करो माउस का, एंटर कर दो, ठीक है। अब डिफॉल्ट रीजन क्या है मुझे पता नहीं है ना, तो जो पता नहीं आपने जस्ट एंटर कर दो, कुछ भी नहीं करना है, तो ऑटोमेटिकली वो बाय डिफॉल्ट रीजन ले लेगा। डिफॉल्ट आउटपुट फॉर्मेट आपको पता नहीं कौन सा आउटपुट चाहिए, ठीक है, तो बाय डिफॉल्ट आप एंटर कर दो तो ये ले लेगा। अभी आपका इतना काम हो चुका है आपका, है ना, आपने कुछ भी नहीं करना है, आपका मैक्सिमम काम हो चुका है अभी। अभी आपको क्या करना है फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है। अभी आपको आपके यहाँ पे जाना होगा ऐसे, ठीक है, सर्विसेज में जाना होगा फ्रेंड्स, देखो सर्विसेज में जाना होगा, S3 में जाना होगा। ये देखो स्टोरेज है ना यहाँ पे, स्टोरेज फ्रेंड्स, स्टोरेज देखो आप यहाँ पे स्टोरेज रहता है, सर्विसेज में स्टोरेज रहता है, देखा आपको स्टोरेज, सर्विसेज में स्टोरेज दिखा आपको, स्टोरेज S3 पे जाना है, क्योंकि आपने S3, S3 stand for simple storage है ना, तो S3 पे जाना है, क्लिक करना है, और आपको अभी फिलहाल यहाँ पे कुछ भी स्टोरेज दिखाई नहीं दे रहा। दिखाई दे रहा है क्या आपको कुछ स्टोरेज दिखाई दे रहा है क्या? नहीं दिखाई दे रहा फ्रेंड्स, यहाँ पे कहीं भी स्टोरेज नहीं है। तो मैंने अगर यहाँ पे ऐसा किया कि मैंने बोला AWS, AWS ऐसा कुछ किया मैंने, S3 लिखा, ठीक है, और LS लिखा, LS means listing. S3 के अंदर कुछ फाइल प्रेजेंट है क्या, है या नहीं? तो देखो कुछ भी फाइल प्रेजेंट नहीं है S3 के अंदर, है ना। अब, अब फॉर एग्जाम्पल मैंने क्या किया, मैंने लिखा ए डब्ल्यू एस, प्रॉपरली देखो इंस्ट्रक्शन फ्रेंड्स, एस थ्री लिखा, ठीक है, एस थ्री लिखा, उसके बाद लिखा M B, M B stand for make bucket, M B stand for क्या friends, make bucket. S three लिखना है और आपको क्या करना है, कोलन करना है, डबल एरो देना है और आपके जो फाइल है आपको एक नई फाइल बनाना है। फॉर एग्जाम्पल अभी फिलहाल यहाँ पे कोई भी फाइल नहीं है, दिख रही है कि आपको कोई फाइल दिख रही है क्या आपको यहाँ पे? कुछ भी फाइल नहीं प्रेजेंट है यहाँ पे फ्रेंड्स, कुछ भी कोई भी फाइल प्रेजेंट नहीं है यहाँ पे। तो मुझे एक नई फाइल बनाना है, या तो मैं क्रिएट बकेट पे क्लिक करके नई फाइल बना सकता, तो मैं ऐसा नहीं करूंगा, मैं डायरेक्ट लिनक्स से फाइल बनाऊंगा। तो मैं यहाँ पे दूंगा नाम एक फाइल का, फॉर एग्जाम्पल मैंने नाम दिया, मेरा ही नाम दे दिया वी आई आर ए जे, है ना, इसका, इसके फाइल का नाम दे दिया मैंने विराज ट्रिपल वन नाम दे दिया फाइल का, एंटर किया मैंने। तो इसने एरर दी, एरर क्यों दी, आप जो फाइल का नाम दोगे वो ग्लोबली अवेलेबल नहीं होना चाहिए, ऐसा इसका रूल है, वो नाम यूनिक रहना चाहिए, है ना। तो फॉर एग्जाम्पल मैं विराज फोर दिया फॉर एग्जाम्पल, ये भी अवेलेबल नहीं है बोलते, ठीक है, मैं दूसरा और कोई नाम दे सकता हूँ, सपोज विराज दे दिया, ट्रिपल सेवन दे दिया, है ना, ट्रिपल सेवन और एंटर किया मैंने। चलो ये नाम अवेलेबल है, ये नाम अवेलेबल है, है ना। आप जैसे जीमेल में यूजर नेम बनाते हो वो यूजर नेम अवेलेबल नहीं रहता, तो विराज ट्रिपल सेवन नाम का फाइल अवेलेबल नहीं है इसलिए क्रिएट हो गया। अभी फिलहाल हम मशीन के तरफ जाते हैं, देखो यहाँ पे मैं रिफ्रेश करता हूँ, देखो अभी कुछ दिख रहा है क्या आपको? जैसे मैंने रिफ्रेश किया आपको यहाँ पे दिख जाएगा मेरा फाइल। देखो रिफ्रेश करने के बाद देखो यहाँ पे देखो दिख रहा है आपको विराज ट्रिपल सेवन फाइल आ गया यहाँ पे। यहाँ पे जो मैं नाम लिखूंगा वो वहां पे आ जाएगा फ्रेंड। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिखा ए डब्ल्यू एस, आपका नाम बताओ किसी एक का मुझे, फॉर एग्जाम्पल किसी का नाम भी बताओ, सपोज रोहित, रोहित नाम लिया मैंने, रोहित लिया, ट्रिपल सेवन लिया फॉर एग्जाम्पल, अगर ये अवेलेबल होगा तो क्रिएट हो जाएगा। तो अवेलेबल है, रोहित ट्रिपल सेवन हो गया। देखो यहाँ पे आप, आप आओ यहाँ पे दिख रहा आपको यहाँ पे कुछ भी, कुछ भी नहीं, आपको रिफ्रेश करना है फ्रेंड्स। तो जैसे रिफ्रेश किया तो रोहित ट्रिपल सेवन आपको दिख जाएगा, आपको दिख गया रोहित ट्रिपल सेवन भी आ गया, यहाँ पे पूरा दिख गया आपको। तो ये हो गया सिंपल स्टोरेज। अब फॉर एग्जाम्पल विराज को मैंने क्लिक किया फ्रेंड्स, किसको क्लिक किया मैंने, विराज फाइल को मैंने क्लिक किया और उसके अंदर मैंने आ, इसको क्लिक किया मैंने ऐसे, और इसके अंदर मैंने कुछ स्टोर करना है। देखो विराज ट्रिपल सेवन मेरा बकेट है, मीन्स मेरा मेमोरी है, इसके मेमोरी के अंदर मैं कुछ अपलोड करना चाहता हूँ। तो आप कुछ भी अपलोड कर सकते हो, आप सॉन्ग अपलोड कर सकते हो, आप आपका इमेज अपलोड कर सकते हो, आप कुछ भी अपलोड कर सकते हो, कुछ भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो मैंने क्या करना है, ऐड फाइल करना है। देखो ऐड फाइल किया मैंने, और मैंने क्या करना है, फिर मैं डाउनलोड्स में गया, मेरे पास कितनी फाइल है, बोथ नाम की है, बोथ मशीन है, कोई भी फाइल है, कोई भी एक्स वाई जेड, या तो मैं इमेज में पिक्चर में गया, देखो सैंपल पिक्चर बहुत सारे प्रेजेंट है, तो एक picture, second, third, fourth, fifth six seven eight, eight picture लिए ओपन कर दिए, तो ये हो गए डाउनलोड इसके अंदर। देखो फ्रेंड, ये पूरे पिक्चर अभी इसके अंदर अपलोड हो चुके हैं। मुझे अपलोड के ऊपर क्लिक करना है, जस्ट अपलोड के ऊपर मुझे क्लिक कर देना है। तो देखो आप अपलोड हो रही है, ठीक है, ये क्या हो रहा है, अपलोड हो रहा है। तो मैं मेरा प्राइवेट मशीन का इस्तेमाल करके मैं पब्लिकली कनेक्ट हो चुका हूं ना फ्रेंड। देखो ना आप, मैं मेरा डेटा शेयर कर सक रहा हूं ना मेरे मशीन के साथ, जो मेरा प्राइवेट मशीन है उसके साथ मैं मेरा डेटा शेयर कर पा रहा हूँ फ्रेंड्स। बहुत ही आसान लैब है ये। अभी अपलोड करने के लिए कुछ टाइम ले रहा, सिक्स फाइल, देखो आप प्रोग्रेस देख सकते हो वहां पे, कुछ एमबी का डेटा है तो ये थोड़ा टाइम लेगा, तो हम उतने देर के लिए रुकते हैं फिलहाल, ठीक है। तो कोई इशू नहीं है, बहुत ही आसान लैब है फ्रेंड, बहुत ही आसान लैब है। उसके बाद हम थोड़ा रुकते हैं, अभी अपलोड हो रहा फिलहाल, तो देखते हैं और क्या नई चीजें होने वाली है। तो फोर फाइल्स, थ्री फाइल्स है ना, वो प्रोग्रेस बता रहा सेवेंटी टू परसेंट है ना। तो ये हो रहा प्रोसीजर। अब हमको चेक भी करना है कि ये सही में हमारे प्राइवेट मशीन में ये फाइल आज आई है या नहीं आई है। मुझे चेक करना है ना कि ये मशीन प्राइवेट मशीन में ये फाइल आई है या नहीं आई है, तो मुझे चेक करना है। तो मैं कैसे चेक करूंगा, बहुत ही आसान तरीका है। अब देखो 99 100% सभी सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है, सभी चीजें अपलोड हो चुकी है। तो मैं मेरे स्क्रीन के ऊपर आऊंगा और टाइप करूंगा, सिंपल कमांड है, बहुत ही आसान कमांड है, A W S S three, ठीक है, A W S S three. उसके बाद मैं S L S, L S stand for listing, कौन कौन सी फाइल मेरे A W S S three में प्रेजेंट है, और मैं लिखूंगा यहाँ पे एस थ्री लिखूंगा फिलहाल, ठीक है, कोलन लिखूंगा और मैं बताऊंगा विराज नाम का जो फोल्डर है, Viraj V I R A J triple seven, ये जो फोल्डर है, इस फोल्डर के अंदर कौन कौन सी फाइल्स प्रेजेंट है, है ना। मुझे वो प्राइवेटली एक्सेस करना है, एंटर दबाऊंगा, आपको दिख जाएगा। देखो इतनी सारी फाइल्स मैंने ऑलरेडी अपलोड कर ली है। देखो फ्रेंड्स, दिख रहा आपको, ये इमेज मैंने अपलोड की है ना, तो ये इमेज कैसी अवेलेबल है मेरे को, प्राइवेटली अवेलेबल हो गई ना। मैंने पब्लिक मशीन को एक्सेस कर लिया ना इनडायरेक्टली फ्रेंड्स, कर लिया कि नहीं कर लिया? देखो आपको ये फाइल दिख रही है, अभी दिख रही है ना आपको सभी फाइल है, ठीक है। अभी फॉर एग्जाम्पल मैं करता हूं, फॉर एग्जाम्पल, तो यहां तक सभी को क्लियर है, ऐसा मुझे लगता है क्लियर ही होगा, ठीक है। अब मैं फिर से सर्विसेज में जाऊंगा या मेरे एस थ्री बकेट में जाऊंगा मैं फ्रेंड्स, मैं आ गया मेरे एस थ्री बकेट में, अमेजॉन एस थ्री में। अब मैं जो विराज ट्रिपल सेवन है, इसके अंदर जो फाइल है, इन फाइल को फिलहाल डिलीट कर देता। देखो डिलीट करना बहुत ही आसान है। देखो वन टू थ्री ठीक है, आ, या तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर दो सभी, और यहाँ पे एक्शंस डिलीट का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको डिलीट करना है और आपको बोलना है डिलीट, परमानेंटली डिलीट लिखना है आपको, टाइप करना है परमानेंटली डिलीट, ये टाइप करना है आपको फ्रेंड्स। तो मैंने टाइप करना है परमानेंटली डिलीट और डिलीट ऑब्जेक्ट पे ऊपर क्लिक कर देना है। ये हो गए पूरे ऑब्जेक्ट डिलीट। अब देखो, अब अब मैं वेरीफाई करना चाहता हूँ, अब वेरीफाई करना चाहता हूँ मैं सही में ये फाइल प्रेजेंट है या नहीं है। देखो A W S S three L S S three Viraj triple seven, listing means ये फाइल प्रेजेंट है क्या? कुछ भी प्रेजेंट नहीं। देखो कुछ आया क्या आउटपुट? कुछ भी प्रेजेंट नहीं है। कमांड तो मैंने सेम ही टाइप की ना, यहाँ पे भी की, मैंने वहां से डिलीट किया, यहाँ पे भी वो रिफ्लेक्ट हुआ, डिलीट हो गया यहाँ पे, ठीक है। अभी फॉर एग्जांपल मुझे विराज नाम का फोल्डर ही डिलीट करना है फॉर फ्रेंड्स, ठीक है ना। फिलहाल आपको यहाँ पे देखो, आप, आप फिलहाल यहाँ पे देखो, आपको विराज नाम का फोल्डर दिखाई देगा, विराज ट्रिपल सेवन। फिलहाल आपको विराज ट्रिपल सेवन नाम का फोल्डर दिखाई देगा यहाँ पे, विराज ट्रिपल सेवन दिख रहा है आपको, रोहित ट्रिपल सेवन भी आपको दिख रहा। तो मैं क्या करूंगा, इस दोनों को डिलीट करूंगा, बहुत ही आसान है। कैसे करूंगा, A W S S three, ठीक है। अब make bucket का अपोजिट क्या है, R bucket, R B, R B stand for remove bucket, है ना। A W S S three remove bucket S three, है ना, colon double double slash Viraj, Viraj triple seven, तो ये फोल्डर डिलीट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। देखो, और एंटर किया मैंने, देखो ये remove bucket बोल रहा है। देखो remove bucket means ये मेरा एस थ्री बकेट रिमूव हो चुका है। देखते हैं हम सही में रिमूव हुआ है या नहीं हुआ है। देखो इसको मैं रिफ्रेश करना है मुझे, जैसे मैंने रिफ्रेश किया, देखो आपको दिख रहा क्या अभी नहीं दिख रहा, रोहित ट्रिपल सेवन है सिर्फ, है ना, विराज ट्रिपल सेवन डिलीट हो चुका है। वैसे रोहित को भी डिलीट कर डालते हैं हम, ठीक है। तो सेम चीज करनी है आपको, यहाँ पे टाइप करना है आपको Rohit, Rohit R O H I T, Rohit triple seven, ठीक है, एंटर कर देना है। रोहित भी डिलीट हो जाएगा, remove bucket रोहित, देखो आप यहाँ पे रिफ्रेश करो, रोहित नाम का फोल्डर भी डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो मेरा बोलने का ये है, मकसद ये है कि जो मैंने किया, मेरा डेटा मैंने पब्लिक, पब्लिक जो डेटा है, मेरा, मेरे कंप्यूटर में जो डेटा है वो मैंने प्राइवेट मशीन को दे दिया ना, शेयर कर सका ना मैं। कैसे शेयर कर सका? यूजिंग VPC Endpoint की सर्विस लेके शेयर कर सका फ्रेंड्स। अभी आपने फिलहाल आपका इतना हो गया, आपने लैब करी है, कंप्लीट हो गई है लैब। अब मुझे डिलीट ऑपरेशन करना है, लैब को मुझे डिलीट भी करना है फ्रेंड, नहीं तो मेरा बिल बनेगा ना, मेरा बिल बनता जाएगा, मेरे पास इतने पैसे नहीं है। तो मुझे क्या क्या करना होगा, सबसे पहले मुझे EC2 पे जाना होगा। लैब हमारी हो चुकी है फ्रेंड्स, अभी मुझे EC2 पे जाके सबसे पहले इंस्टेंट को टर्मिनेट करना होगा फ्रेंड्स। तो मैं क्या करूंगा, दोनों को सिलेक्ट करूंगा, प्राइवेट और पब्लिक को, और दोनों को क्या करूंगा, टर्मिनेट करूंगा। देखो आपका ऑप्शन है टर्मिनेट का, टर्मिनेट द इंस्टेंट, टर्मिनेट कर देना है आपको, टर्मिनेट हो जाएगा ये, आपका लैब कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद आपको सर्विसेज में जाना है, वीपीसी पे जाना है फ्रेंड्स। वीपीसी रिसेंटली यूज में भी है ये, जा सकते हो यहाँ से शॉर्टकट जा सकते हो आप, नहीं तो पूरा रास्ता ढूंढो और वहाँ से जाओ, तो शॉर्टकट ऑलरेडी अवेलेबल है। उसके बाद वीपीसी को डिलीट करने के पहले आपको किसको डिलीट करना है, एंड पॉइंट को डिलीट करना है फ्रेंड्स। सबसे पहले किसको डिलीट करना है, एंड पॉइंट को। तो VPC Endpoint में एक्शंस में जाओ, डिलीट एंड पॉइंट करो और एस डिलीट के ऊपर क्लिक करो। एंड पॉइंट आपका डिलीट हो चुका है फ्रेंड्स, ठीक है। अब आपको पैसे नहीं लगेंगे, आप बच गए, खर्चे से बच गए आप, ठीक है। इसके बाद आपको वीपीसी को भी डिलीट कर देना है। Your VPC पे जाओ, माई वीपीसी के ऊपर क्लिक करो और इसको करो, बोलो बाय बाय डिलीट। तो इसके लिए आपको टाइप करना पड़ेगा delete, D E L E T, ये भी डिलीट हो गया। लैब आपकी कंप्लीट हुई, आपको पैसे भी नहीं पड़े, आपका काम इजीली हो गया, ठीक है। डिलीट लैब डिलीट कैसे करना ये भी मैंने आपको बता दिया, ओके। तो आपकी लैब हो चुकी है कंप्लीट।